नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। Bihar विधानसभा चुनाव में लगातार हरेक राजनीतिक दल Bihar के कोने-कोने में जाकर जनसभाओं को संबोधित करने में लगे हैं, Bihar की जनता को लुभाने में लगे हैं कि Bihar की जनता उनकी पार्टी को वोट दे और उनकी सरकार आने वाले 10 नवंबर को बनाए। इसी कड़ी में लोजपा के सुप्रीमो चिराग पासवान भी Bihar के कोने-कोने में जाकर जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं और आज यानी कि 31 अक्टूबर को लोजपा के अध्यक्ष चिराग पासवान का जन्मदिन है और अपने जन्मदिन के मौके पर वो patna के patan devi mandir गए, जहां पर चिराग पासवान ने मां दुर्गा की पूजा अर्चना की, साथ ही साथ अपने पार्टी के जीत का आशीर्वाद भी मांगा। आप इस फोटो में देख सकते हैं कि चिराग पासवान patna के patan devi mandir में गए हैं, जहां पर उन्होंने पूजा अर्चना की है। भक्तिभाव से उन्होंने अपने पार्टी के लिए जीत की दुआ मांगी, जीत की आशीर्वाद मांगा है मां दुर्गा से। साथ ही साथ आपको बता दें कि ये पहली बार है, खुद चिराग ने कहा है कि पहली बार है ऐसा कि मैं अपने पापा के बिना अपना जन्मदिन मना रहा हूं और ये बड़ा फीका फीका सा है। आपको बता दें कि बीते दिनों हमने अपने पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान को खो दिया और चिराग पासवान अकेले लोजपा की जिम्मेदारी लेकर, अपनी पार्टी की जिम्मेदारी लेकर Bihar के मैदान में, Bihar के चुनावी मैदान में उतर चुके हैं और Bihar के कोने-कोने में जाकर जनसभाओं को संबोधित करने में लगे हैं। और आज उनका जन्मदिन है, जिसके मौके पर उन्होंने patna के patan devi mandir गए, जहां पर उन्होंने पूजा अर्चना की, मत्था टेका और साथ ही साथ अपने पार्टी के जीत की दुआ भी मांगी। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत और Bihar विधानसभा चुनाव के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए Nation News के साथ। देखते रहिए Nation News को। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।